आदाब, आज 22 मार्च 2020 सुबह के लगभग 9 बजने वाले हैं। अभी थोड़ी देर पहले कई चैनल्स पर देखने को मिला कि कोरोना का जो टेस्ट होता है उसके लिए सरकार ने एक गाइडलाइन जारी की है कि कोई भी लेबोरेटरी, कोई भी जांच केंद्र इसके लिए साढ़े चार हजार रुपये से ज़्यादा नहीं ले सकता। ये ताली थाली वाली सरकार बात समझने को तैयार नहीं है। जरा आप विचार कीजिए, एक व्यक्ति है, चार पांच आदमी का परिवार है, यदि किसी एक के ऊपर डाउट हुआ तो अब पांचों आदमी का टेस्ट होगा। एक आदमी का साढ़े चार हजार तो पांच आदमी का बीस से पच्चीस हजार रुपया हो गया। लॉकडाउन बना हुआ है पिछले पंद्रह दिनों से, लोगों के पास काम नहीं है और जिनके यहां वो काम कर रहा है उनके पास पैसे नहीं है कि वो बगैर काम के पैसा दे दे। मैं गलत तो नहीं कह रहा हूं। तो अभी तो उसके सामने जीविका चलाने की कठिनाई खड़ी हुई है, परेशानी है कि वो कहां से खाएगा और बच्चों को खिलाएगा। अब उसमें वो पच्चीस हजार रुपए कहां से लाएगा? सरकार ने कहा लोग स्वेच्छा से लॉकडाउन करें, लोगों ने किया, हम स्वागत करते हैं। कहीं कहीं सरकार ने प्रेशर भी बनाया और ठीक बनाया, हम नहीं कहते हैं गलत बनाया, ठीक बनाया। सरकार ने कहा ताली बजाओ, अब जिसको बजाना है बजाएगा। सरकार ने कहा थाली बजाओ, जिसको बजाना है बजाएगा। ताली बजाओ, थाली बजाओ, ढोल बजाओ, डीजे बजाओ, बड़ा बड़ा टीना डराम सब बजाओ, हमको उससे लेना देना नहीं। जिसको मन करेगा बजाएगा, नहीं मन करेगा नहीं बजाएगा। हम तो मुद्दे की बात करने आपके सामने आए हैं। ये टेस्ट फ्री में होना चाहिए कि नहीं, बताइएगा आप। योग के नाम पर साल भर में सरकार इसके प्रचार प्रसार में सिर को पैर पे पैर को फला चीज के नीचे डाल लेने के लिए अरबों अरब रुपया खर्च करती है। किसी को इनकार है इससे क्या? नहीं ना। तो ये जो महामारी आई है जिसके लिए पूरे पूरे शहर लॉकडाउन हो रहे हैं, इसके लिए पैसा लेना कहां तक उचित है? मैं अनुरोध करता हूं, आम जन से मेरा अनुरोध है, प्लीज, मैं ये नहीं कहता हूं कि इस वीडियो को आगे बढ़ाइए, इसको शेयर करना है कीजिए, नहीं तो आप अपना वीडियो बना लीजिए, ऑडियो रिकॉर्डिंग कर लीजिए, फेसबुक पे वॉल बना के डालिए, इंस्टाग्राम पे पोस्ट कीजिए, व्हाट्सएप पे कीजिए। ये टिकटॉक वाले जो बच्चे हैं टकाटक करते हैं वो भी इस पर कुछ काम करें, लेकिन गवर्नमेंट को समझाने का प्रयास कीजिए कि प्लीज ये टेस्ट फ्री कर दीजिए। देखिए, इस बीमारी का हल ताली थाली में है, मैं ऐसा नहीं मानता, क्योंकि विज्ञान ऐसा नहीं मानता कि ताली थाली में इसका कोई हल है, कोई समाधान है। इसका समाधान है लोगों के दिलों से पहले डर को निकालिए।
लोग डर के मारे बाहर नहीं आ रहे हैं टेस्ट कराने के लिए। और उसके बाद उनका फ्री टेस्ट कीजिए। यदि वो संक्रमित पाए जाते हैं, उनका फ्री इलाज कीजिए, कहानी खत्म, महामारी फिनिश। इसमें डरने की क्या ज़रूरत है? डोंट बी पैनिक. एहतियात बरतिए, अनावश्यक रूप से बाहर मत निकलिए, हाथ को धोते रहिए, खुले हाथों से मुँह को, नाक को मत पोंछिए। आवश्यकता पड़ने पर ये जो आपकी आस्तीन है या आप गमछा ओढ़ते हैं, मुँह में, जेब में रुमाल रखते हैं, उससे पोंछ लीजिए, है ना। और यदि आपको ऐसा लगता है तो बाहर निकलिए, हॉस्पिटल पहुंचिए, टेस्ट कराइए। लेकिन सरकार को चाहिए कि ये टेस्ट फ्री कर दे। सरकार अनाप शनाप भी रुपयों को खर्च करती है, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो, भाजपा हो, कोई भी हो, अपने प्रचार के लिए सरकार का सहारा लेती है और अरबों अरब रुपया फ्री में वो लोगों को बांट देती है अनावश्यक रूप से, इलेक्शन में भी, इलेक्शन के पहले भी, इलेक्शन के बाद में भी। तो क्या आप मास्क नहीं बांट सकते? आप सैनिटाइजर नहीं बांट सकते? अरे नजर उठा के देखिए, चाइना को देखिए, इटली देखिए, फ्रांस देखिए, ईरान देखिए, सऊदी अरेबिया देखिए, हर जगह ये टेस्ट फ्री है। ये जो बगल में पाकिस्तान है ना, सुबह शाम करते रहते हैं तिहाड़ी वाले लोग, वहाँ भी फ्री है। हम फ्री क्यों नहीं कर सकते? वो फकीर देश, कौड़ी कौड़ी को मोहताज देश, वो फ्री टेस्ट कर सकता है, हम फ्री क्यों नहीं कर सकते? हम फ्री मास्क क्यों नहीं बांट सकते? हम फ्री सैनिटाइजर क्यों नहीं दे सकते? प्लीज एहतियात कीजिए, लेकिन सरकार को समझाने का प्रयास कीजिए। प्लीज ज्यादा से ज्यादा वीडियो बनाइए, शेयर कीजिए, फेसबुक का, सोशल मीडिया का भरपूर इस्तेमाल कीजिए और सरकार को यह समझाइए कि आपको यह टेस्ट फ्री करना होगा, आपको मास्क फ्री देना होगा, आपको सैनिटाइजर फ्री देना होगा। एक बार फिर से अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला सिर्फ मधुबनी जिला नहीं, बिहार नहीं, सिर्फ हमारा ये प्यारा देश भारत नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के लोगों को इस महामारी से और ऐसी और भी जो परेशानियां आनी है उनसे महफूज रखे, अमन शांति में रखे। जय हिंद।